आज की क्लास में हम सोल्व करने वाले हैं वेरी इंपोर्टेंट क्वेशन आफ साइक्याटरिक नर्सिंग पहला क्वेशन है स्क्रीन पर आपके सामने नियूरो ट्रांस्मीटर रेस्पॉनसिबल फॉर डिपरेशन ऐसे नियूरो ट्रांस्मीटर का नाम पहुचा है जो कि चिम्गवदार है एक मेंटल हेल्थ डिस्वॉडर के लिए इसका नाम है डिपरेशन पहला ऑप्षन जो है स्क्रीन पर आप सरवी के सामने वो यहाँ है कि इंक्रीज सिरोटोनीन decrease serotonin, decrease serotonin and dopamine decrease level of serotonin and norepinephrine देखिए आपसे तीन option जो है आपको यहाँ पर same दिखाए देंगे decrease serotonin, decrease serotonin, decrease serotonin अब तीनों में reality क्या बदलती है एक बार लिखता है कि decrease serotonin and dopamine यह बोलना कि बोथ decrease हो जाएंगे serotonin भी कम हो जाएगा dopamine भी कम decrease level of serotonin and norepinephrine दो नाम यहाँ पर दिया है पहले में लिखाए only decrease serotonin बच्चे कहीं बार या करते हैं जल्दी बाजी में इस option को पढ़ते हैं और सही कर देते हैं सही answer यहाँ पर हम सभी के सामने होगा decrease level of serotonin and dopamine option number C को यहाँ पर बिलकुल correct answer हम लोग यहाँ पर मानेंगे देखिया क्यों क्यों मानेंगे option number C को यहाँ correct answer क्योंकि serotonin तो decrease होता ही है actual में आपको बता दूं serotonin क्या है serotonin actual में एक neurotransmitter है serotonin जो है actual में क्या है हम समझने की कोशिश करेंगे कि यहां है neurotransmitter रख लिया neurotransmitter अब देखो दो-तिन question में आपको serotonin से बता दूँगा कि serotonin serotonin से पहला question जो आता है इसका दूसरा नाम इसे हम लोग बोलते है 5-hydroxy-trypto P-H-A-N इसे क्या बोलते हैं हम लोग 5-hydroxy-trypto-fen भी से हम लोग बोलते है serotonin से पहला question कि इसका नाम जो होता है वो होता है 5-hydroxy-trypto-fen इसका जो है chemical name इसके chemical composition के पैसिस पर अगर हम इसे समझने का प्रयास करें तो जो serotonin होता है वो होता है 5-hydroxy-trypto-fen दूसरी चीज serotonin जो होता है वो हमारे brain में हमारे brain में राफे राफे नुकलियाई करके एक स्थाम होता है देखो राफे नुकलियाई करके neurons की cell body होती है वहाँ पर ये बनता है तीसरी चीज जो हमें यहाँ पर याद रखनी है serotonin जो होता है अगर हमारी body में serotonin normal level पर है serotonin हमारी body में normal level पर है तो यहां पर यह हमारे mood को stable रखता है, happy hormone भी इसे हम लोग बोल सकता है, लेकिन जब कभी भी मारी body में serotonin की कमी हो जाती है, तो उसकी वज़े से person जो है, वो depression में जा सकता है, तो actual में क्या पूछ रहा हूँ आप लोगों से, कि यहां पर यहां पूछा गया है कि serotonin की कमी की वज़े से तो depression होता ही है, साथ में associated neurotransmitter कौन सा है, associated neurotransmitter है dopamine, clear, associated neurotransmitter कौन सा है, dopamine, तो एक बात थोड़ा सा पहले की तरफ चले, तो क्या question था skin पर मारे सामने कि neurotransmitter responsible for depression, कौन साथ neurotransmitter depression के लिए जिम्मेदार है, तो decrease level of serotonin, serotonin तो कम होगा ही होगा, साथ में कौन कम हो जाएगा, dopamine भी यहां पर कम हो जाएगा, ठीके, आगे बढ़ें एक बार, अगर question अच्छा लगाओ, तो वीजियो अंतर तक देखना है, क्योंकि ऐसे ही question में आपको सोड़ को रवाने बाला हूँ, आगे बढ़ते हैं, neurotransmitter related to mania, अब देखो किसी person को हो गया है, mania, mania is disorder of emotion, किसका disorder है, emotion का, clear mania के अंदर person की psychomotor activity बढ़ जाती है, tone volume pressure बढ़ जाता है, flight of ideas आने लग जाता है, very very important symptom क्या होता है mania का, flight of ideas, देखे, flight of ideas में क्या होगा, person जो है rhyming भी कर सकता है, कुछ चुजो को एज़े से बोलता है, जैसे की, my kids name is lily, my kids belly, my kids belly, my kids daily, my kids daily, I like ice cream, chocolate belly, I go to silicon valley, इस तरीके से person बोलता है, neurotransmitter related to mania, increase serotonin, decrease serotonin, increase dopamine, decrease level of serotonin and noropin, फिरिन देखू क्या बुचा, increase serotonin, mania में क्या serotonin बढ़ जाएगा, decrease serotonin, क्या serotonin यहाँ पर कम हो जाएगा, तो सही answer हमारे साबने क्या होगा, increase level of dopamine, जब कभी भी किसी भी person में, dopamine का level बढ़ जाए, dopamine क्या होता है, यह reward system वाला neurotransmitter होता है, reward system, क्या होता है reward system, आप लोग जानते होंगे, कुछ काम करने में हमें मज़ा आता है, ऐसा कोई भी काम जिसी करने में मज़ा आता है, तो उस मज़े वाले काम में क्या होता है, brain में जो है, dopamine बढ़ जाता है, और जितना dopamine बढ़ता है उतना ही हमें मज़ा आता है कई बार आप लोगों ने देखा होगा जब हम वहां काम नहीं कर रहे होते हैं जिनमें मज़ा नहीं आता है तो उसकी वज़े से हमारा mood जो होता है वो depressed हो जाता है mood हमारा खराब हो जाता है एक्चूल में क्या होता है कि अगर हमें हमारे brain को खुश रखना है तो dopamine को बढ़ाने वाले काम करने पड़ते हैं तो यहां पर क्या होता है मेनिया के अंदर परसन में dopamine बढ़ जाता है जिसकी वज़ा से परसन जो है वह hyperactive यूफोरिक हो जाता है excessively happy rate लगता है तो यहां पर सही answer यहां पर है हमारे सामने increased dopamine important question neurotransmitter related to dementia अब यह बोल रहा है कि dementia dementia के बारे में आप लोगों ने नाम सुना होगा organic इसे हम लोग बोलता है organic mental health disorder देखिए यह brain से related है brain में injury से related है लेकिन कई बार बोलता है कि भई किसी person में dementia हुआ है तो बताओ कौन से neurotransmitter के level में changes आए होगे तो पहला option है increase acetylcholine दूसरा option है decrease serotonin third option हमारे सामने है decrease acetylcholine and the last option हमारे सामने है decrease level of serotonin and lower epitaphic बहुत अच्छा प्रशन आप लोगों के सामने यहां पर कि देखो क्या देखना है हम लोगों को लोगों को जब इतना सा ही देखना है कि भई neurotransmitter का नाम बता दो यहां पर actual में अगर सही question सही option के हम बात करें तो हमारे सामने होगा decrease level of acetylcholine acetylcholine ऐसा neurotransmitter होता है जो कि हमारी memory हमाली sleep हमारा digestion इसे improve करता है तो human की memory, human के sleep human के digestion को improve करने वाले neurotransmitter को हम लोगों आपर acetylcholine बोल रहे हैं तो increase level of acetylcholine decrease level of serotonin decrease acetylcholine सही answer है decrease level of acetylcholine की वज़ज़ से किसी person को dementia होगा जिसकी वज़े से उसे memory जो है उसकी वो weak हो जाएगी और mainly हाँ पर जो है recent memory हाल ही में उसने क्या काम किया था वो तो उसे बिल्कुल भी आ रही होगा recent memory जो है वो बहुत ज़्यादा impaired हो जाएगी उमीद है question समझ में आ रहा होगा आगे बढ़ते हैं neurotransmitter related to schizophrenia schizofrenia में कौन सा neurotransmitter affected होता है increased dopamine decreased dopamine decreased serotonin and dopamine decreased level of serotonin and norepinephrine सभी लोग very very important question है सभी विद्यारतियों को याद है increased dopamine decreased dopamine सही answer screen पर हम लोगों के सामने है कि neurotransmitter related to schizofrenia पूछा गया है कि schizofrenia क्या होता है schizofrenia schizofrenia एक प्रकार की psychosis है इस psychosis के अंदर क्या होता है इस psychosis के अंदर person की insight person की खुद के बारे में जानकारी जो होती है वो absent होती है तो किस neurotransmitter की वज़े से होगा increased dopamine जब कभी भी किसी भी person में dopamine बढ़ जाता है तो ऐसे person के अंदर schizofrenia हो जाता है और कहीं बार एक question आज पर भी आ रहा है अभी MSC entrance में भी यह जो अभी दो-ती दे पहले देलियम्स का हुआ है महाँ पुछा गया neologism के बारे में neologism की schizofrenia से कौन सा symptom अगर बढ़ जाए तो वो suggest करेगा कि person को schizofrenia है दोस्तों जब कभी भी schizofrenia किसी person को हो जाता है तो उसकी आदत हो जाती है नए-णए words बनाने की वो pain को बोलेगा टिंट अपपा आइस क्रीम को बोलेगा लिली ठीक है फ्लावर्स है तो फ्लावर्स को बोलेगा जुननाल तो कुछ भी मतलब एक नया word नया word जो होता है वो ordinary चीज़ों को देने लग जाता है उसके दिमाग में नही नहीं शब्द आते हैं वेरी वेरी इंपोर्टन अभी तक नीरो ट्रांस्मिटर के सारे कुशन में ने करा दिया आपका कन्फ्यूजन पूरा कितम करा दूँगा और नाम है सुनेल से पूरा सेलेक्शन भी करवा दूँगा क्लिया भरोसा रखिये इं-auregenic brain disorder देको क्या बोला है किसी person हो गया organic brain disorder तो hallucination होगा देखे क्या होता है organic brain disorder जो है एक प्रकार की psychosis है psychosis वो भीमारी होती है जिसमें person की insight जो होती है खुद की परतिजाग उकता होती है वो क्या होती है कम होती है तो ऐसे में person को होते है, hallucination, hallucination का मतलब क्या होता है, जो नहीं है, वो दिखाई देता है, जो नहीं है, वो सुनाई देता है, जो नहीं है, वो touch feel होता है, जो नहीं है, उसका test आता है, जो नहीं है, उसकी खुशबू आती है, जो नहीं है, मतलब यहाँ पर in absence of stimuli, in absence of stimuli, person को stimulation मि तो यह सब खुद की रचना होती है, उतके ब्रेन में गड़बड़ी की बज़े सी हो रहा होता है, तो और्गेनिक ब्रेन डिसूटर में क्या होता है, ना तो ओडिटोरी सुनाई में देते हैं, ना ओल्फेक्टरी ना गस्टिटरी सही आंसर है, स्क्रीन पर सामने विज्वल जो कभी भी किसी भी dementia का person, delirium का person होता है, उसे आप देखोगे ना, तो वो बोलेगा, क्या बोलेगा वो, औरे, मुझे मेरे पिताजी दिखाई देते हैं, अभी अभी वो भूता आया था, आप मुझे एक जो है, डवाई लगाकर के गए थे, जबकि आपने प्रेशन को द इम्यूनो सप्रेशन ड्रग, अब person को चल रही है, इम्यूनो सप्रेशन ड्रग, तो इम्यूनो सप्रेशन ड्रग में से चलते हैं, steroid, अब यह जो steroid होते हैं, इस steroid की वज़ा से, यह जो steroid होते हैं, इस steroid की वज़ा से क्या होता है, person को हो जाती है, steroid induced psychosis, क्या हो जाती स्टिरोइड इंडिूज साइकोसिस की वज़े से परसन जो होता है बहकी बहकी बाते करने लगता है कोई बार मैंने प्रेशन को कहानियों सोनाते भी दिखा है तो नॉर्मली मैं आपको बता रहा हूँ वीजवल हालूसिनेशन पहला प्रसन भी मैंने आपको अच्छे सा समझाया था यह प्रसन भी बहुत बहुत इंपोर्टेंट रहा आपके लिए क्या कि स्टिरोइड की वज़े से क्या हो सकती साइकोसिस तो जब कभी भी किसी भी परसन को स्टिरोइड चले उसमें शुगर अच्छे से मॉनिटर करो क्लिया झोसरा उसको वीजयोल आ थिजुवल हालुसिनेशन हो सकते हैं तो पैशिटेंको साहत कोपरेट करो तो विए कॉमज़ कमन हालुसिनेशन इन और इ्न और इठ हैं हो काया है अंब बदा एक कंछिटेंट जो थी हमारे इपाट्मेंट जी ति उसको darling's disease थी, darling's disease आप लोगों ने सुना होगा, comment करके मुझे बताना कि darling's disease क्या होती है, clear, आप net पर search करोगे और comment box में जरूर बताऊगे, clear, अगली वीडियो में आपको description के साथ बताऊगा, क्या होती है darling's disease, अभी क्या था कि उस person को darling's disease थी और वो GIT, liver transplant के department में आपार्टम कि दो जने, दो जने हैं, मुझे ऐसी आवाजे आती है, वो ऐसे बोलती थी, मुझे ऐसी आवाजे आती है, कि दो जने मिलके, मेरे बारे में बात कर रहे है, दो जनों की बातचीत का मुद्दा कौन हूँ, मैं हूँ, जबकि कई बार मैंने दिखा होता था, रात की दो बज गई है एनाथ की दो बज गई है हम हमारा documentation कर रहे होते हैं किसी person की suctioning कर रहे होते हैं हम अलग होते है person bad no.1 पर था सामने उसके कुछ भी नहीं था लेकिन फिर भी उसे लगता है वहां सामने दो जने खड़ेते हैं और वो मेरे बारे में बात कर रहे हैं तो कहीं बार उसे जो जो नहीं है दिखाई देना जो नहीं है सुनाई देना जो नहीं है उसकी खुशबोहना जो नहीं है उसका स्वादाना जो नहीं है उसका स्पर्श फिलोना कहीं बार गते है मुझे मेरी पत्नी ने टच्किया मुझे मेरे बच्चे ने टच्किया कहीं बार होता है ऐसी female जो आगे बढ़े हैं next question the most common cause of premature death in schizophrenia जब कभी भी किसी भी person को schizophrenia हो जाए तो आपसे बोला है कि मैं schizophrenia के patient के अंदर premature death का कारण आपसे पुछा suicide, improper nutrition, poor hygiene and infection, injuries देखिये, person की schizophrenia हुआ है तो उसकी insight insight तो obviously क्या होगी, absent होगी तो उसकी वज़े से poor nutrition हो सकता है, poor hygiene हो सकती है, infection हो सकते है injuries भी कहीं बार self को कर लेता है लेकिन यह सब कारण जो होते हैं premature death के नहीं होते है premature death का एक कारण होता है yes, schizophrenia, schizophrenia के पूरी दुनिया में जितने भी मरीज है उनमें से देखा गया है, 10% जो मरीज होते हैं वहाँ suicide करके important question next question, screen पर आप सभी के सामने क्या होना चाहिए next question, देखिए alexithymia means, देखो क्या बोला गया है alexithymia, एक term है, उसका मतलब उचा गया psychiatry में तो हमारे terminology ही आती है क्या पुचा गया, lack of interest lack of words to describe emotion unable to enjoy anything in life and lack of motivation, lack of motivation इसके लिए अलग term होगी lack of interest, lack of words to describe emotion and unable to enjoy anything in life, तीन option यहाँ पर सेम लग रहे है, तो यहाँ पर सही option पर जाना बार लिए चोन होती है तो इतना सा धिहान रखना, alexithymia alexi का मतलब यहाँ पर निकालो language से, lexi का मतलब यहाँ पर निकालना, language से और language का मतलब क्या रहा है, lack of words अंदर ही अंदर घुटता रहता है, कई बार depression जैसी भीमारी का शिकार, negativity जैसी situation का शिकार हो जाता है तो lack of words to describe emotion is known as alexithymia, clear? आगे बढ़े एक बार and hedonia, मिलता चुलता प्रशन यहाँ पर मैंने आप लोगो को दिया है, and hedonia का मतलब बताओ, lack of interest lack of words, lack of words to describe emotion, यह तो जाना पहचाना लग रहा है किसे बोलते है, alexithymia thymia मतलब होता है mood, क्लिक है, यहाँ पर क्या होता है mood, ठीक है, alexi alexi मतलब language, तो यहाँ पर language ही नहीं थी, describe करने के लिए mood को, unable to enjoy anything in the life, and the lack of motivation तो यहाँ पर सही option जो है, screen पर हमारे सामने है, कि unable to enjoy anything in the life person जो होता है, वहाँ enjoy नहीं कर पाता है खुश नहीं हो पाता है, pleasurable activities में शामिल नहीं हो पाता है, किसी के सुप का कारण, किसी की हसी में हस नहीं पाता है और उससे जब पूछो कि क्या हो रहा है तुझे तो इतना khoya khoya को रहता है तु हमारे साथ मिलता दूता क्यों नहीं मैं normal हूँ मैं तमरे साथ मिलना जुलना चाहता हूँ पता नहीं मुझे आसी नहीं पतानी मुझे मुझे माजा नगी आता है मेरा जिन्दी की नहीं रसोच हो कि ऐसी बाते परसुन करने लगता है C option screen पर आपके सामने सही option है आगे बढ़े एंडिडोनिया Unable to enjoy anything in the life that is known as एंडिडोनिया Very important प्रशन है आपके लिए Last question दोस्तो अगली वीडियो में इसका answer बताऊँगा Clear आपके comment box में इसका answer लिखना है जिन बच्चों का comments सही rational के साथ आएगा उनका में वीडियो में नाम भी लूँगा Regulation of emotion is function of emotion देखो क्या बोला गया है Emotion का regulation जो है brain का कौन सा area करता है Temporal log Frontal log Limbic log Parietal log Temporal log Frontal log Limbic log Parietal log बताईए कि brain का कौन सा area जो होता है वहाँ हमारे emotion के लिए चिम्मेदार होता है मीदे इस question का आप answer देंगे Mainly मैं अपने videos बिलकुल short बनाऊगा Important question और comparison करते हुए वाले question की बनाऊगा ताकि आप अपने time का सही utilization कर सके आप bus में travel करें Auto में travel करें market में जाए जब कभी भी आपको पांच माच मिनट के 10-10 मिनट के गेप मिले videos को देखें में तुरो videos को पूरा देखें आप लोगों के लिए दिन रात मेहनत कर रहा हूँगा करता रहा हूँगा आप लोगों का selection जो है वो मेरे लिए मेरी जिम्मेदारी बन चुका है तो वीडियो को अंते तक पूरा देखें ठीक है मिलेंगे अगली वीडियो में तक तक के लिए यूहीं पढ़ते रहें मुस्कूराते रहें विश्यूद All the best